श्री गुरु चरन सरोज रज, निजमन मुकुरु सुधारी, अपने मन रूपी दर्पन को गुरु के चरन कमलों की धूल से साफ करके, मैं रगुवीर, राम के पवित्र यश का वर्नन करता हूँ, जो चारों फल, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष देने वाला है। बरनु रगुवर, बिमल जसु, जो दायकु फल चारी, मैं रगुवीर के पवित्र यश का वर्नन करता हूँ, जो चारों फल, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष देने वाला है। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरोन पवन कुमार, मैं अपने आपको बुद्धिहीन जानकर, पवन पुत्र हनुमान का स्मरन करता हूँ, बल बुद्धी विद्या देहु मोहिं, हर्हु कलेश विकार, हे पवन पुत्र, मुझे बल, बुद्धी और विद्या दें और मेरे कलेशों और विकारों को दूर करें। हे अंजनी के पुत्र, पवनसुत, पवन के पुत्र, हनुमान, आपकी जय हो। महावीर बिक्रम बजरंगी, हे महावीर, पराकरम और वज्र के समान बलवान, आपकी जय हो। कुंती निवार सुम्ती के संगी हे जो बुध्धिहिंता को दूर कर सत्बुध्धी के साथ ही है, आपकी जय हो कंचन बरन बिराज सुबेसा, आपका शरीर सोने के समान चमकदार है और आप सुन्दर वस्तर धारन करते है कानन कुंडल कुंचित केसा आपके कानों में कुंडल, बालिया और आपके गुंगराले बाल है हाथ बजर और ध्वजा बिराजे आपके हाथों में वजर और ध्वजा, ध्वज, सुशोभित है कांधे मूंज जनेव साजे आपके कंधे पर मूँझ का जनेव सुशोभित है संकर सुवन केसरी नंदन आप शंकर के अवतार और केसरी के पुत्र है तेज प्रताप महा जग बंदन आपका तेज और प्रताप महान है जिसे सारा जगत वंदन करता है विद्यावान गुनी अती चातुर आप विद्या, गुन और अत्यंत चतुराई से संपन्न है राम काज करिबे को आतुर आप श्री राम के कारे करने के लिए हमेशा ततपर रहते है प्रभू चरित्र सुनीबे को रसिया आप श्री राम के चरित्र को सुनने में आनदित होते है राम लखन सीता मन बसिया आप राम, लक्षमन और सीता के हृदय में बसे हुए है सूक्षम रूप धरी सिहिन दिखावा आपने सीता माता को अपना सूक्षम रूप दिखाया विकट रूप धरी लंक जरावा आपने विकट रूप धारन करके लंका को जलाया भीम रूप धरी असुर सनहारे, आपने भीम रूप धारन करके असुरों का सहार किया, रामचंदर के काज सवारे, आपने रामचंदर के कारियों को सिद्ध किया, लाय सजीवन लखन जियाए, संजिवनी बूटी लाकर आपने लक्षमन को जीवित किया, श्री रगुवीर हर्शी उर्लाए श्री रगुवीर ने हर्शित होकर आपको अपने हृदे से लगाया रगुपती कीन ही बहुत बढ़ाई रगुनात ने आपकी बहुत प्रशंसा की तुम मम प्रिये भरत ही संभाई आप मेरे भरत के समान प्रिये भाई हो सहेस बदन तुम्हरों जसगावेन हजारों मुख आपके यश का गुनगान करते है अस कही श्रीपती कंठ लगावेन ऐसा कहकर श्रीपती, राम ने आपको गले से लगाया संकादिक ब्रहमादी मुनी सा संकादिक और ब्रहमादी मुनी आपकी महिमा गाते है नारद सारद सहित अहीसा नारद, सरस्वती और शेशनाग भी आपकी महिमा गाते है जम कुबेर दिगपाल जहाते यमराज, कुबेर और दिगपाल, दिशाओं के देवता भी आपकी महिमा गाते है कभी कोबिद कही सके कहाते कवी और विद्वान भी आपकी महिमा कहां तक कह सकते हैं। एक योजन आठ मील पर स्थित था। लील्यो ताही मधूर फल जानू। आपने उसे मीठा फल जानकर निगल लिया। प्रभु मुद्रिका मेली मुख माहिं। प्रभु श्री राम की अंगूठी को आपने अपने मुख में रखा। जल्धी लागी गए अच्रज नाहिं। औ देते, वे आपके अनुग्रह से सरल हो जाते है। राम दुआरे तुम रखवारे, आप राम के दुआर के रखवाले हैं। होत न आग्या बिनु पैसारे, आपकी आग्या के बिना कोई प्रवेश नहीं कर सकता। सब सुख लहे तुम्हारी सरना। आपकी शरन में आने से स सभी सुख प्राप्थ होते हैं। तुम रक्षक काहू को डरना। आप रक्षक है, तो किसी को भी डरने की आवश्यक्ता नहीं। आपन तेज समहारों आपे, आप अपने तेज को स्वय नियंत्रित करते हैं। तीनों लोग हाकते कापे, आपकी गर्जना से तीनों लोग का शंब उठते हैं। भूत पिशाच निकत नहीं आवय। भूति पिशाच आपके पास नहीं आ सकते। महावीर जब नम सुनावय। जब महावीर, हनुमान का नाम लिया जाता है। नासे रोग हरे सब पीरा, रोग नश्ट हो जाते हैं और सभी पीरा समाप्त हो जाती है। जपत निरंतर हनुमत बीरा, जो निरंतर हनुमान के नाम का जाप करता है। संकते हनुमान छुडावे, संकतों से हनुमान छुडाते हैं, मन करम बचन ध्यान जो लावे, जो मन, कर्म, वचन से हनुमान का ध्यान करता है, सब पर राम तपस्वी राजा, सब के उपर राम तपस्वी राजा है, तिनके काज सकल तुम साजा, उनके सभी कारियों को आपने प्रशिद्ध जगत उजियारा, जगत में आपकी प्रशिद्धी और उज्याला है, साधू संत के तुम रखवारे, आप साधू संतों के रक्षक है असुर निकंदन राम दुलारे, आप असुरों का नाश करने वाले और राम के दुलारे है अश्ट सिध्धी नौ निधी के दाता, आप अश्ट सिध्धियों और नौ निधियों के दाता है अस बरदीन जानकी माता, माता जानकी सीता ने आपको यह वर्दान दिया है